लक्ष बड़ा हैं, लक्ष कठीन भी हैं, लेकिन हर देशवासी को आज इसके लिए जी जान से जुटनाई हैं, नए प्रन लेने हैं, नए संकल्प लेने हैं, नए गती पकड़नी हैं। और इत्याद गवा है, कि हम भारतियों का विश्वास सिर्फ भारत तक ही सिमित नहीं रहता। हमारी आजादी की लड़ाई ने दुनिया के बहुत सारे देशों में उस समय एक नई चेतना जागरत कर दी थी। हमारी आजादी की लड़ाई से भारत तो आजाद हुआ ही, साथ ही कई देश आजादी की राह पर चल पड़े। भारत के विश्वास ने दूसरे देशों को, दूसरे देशों के विश्वास को सहारा दिया था। और इसलिए भारत जैसा विविदता से भरा देश, इतनी बड़ी आबादी वाला देश, इतनी सारी चुरोंतियों से लड़ने वाला देश, जब एक विश्वास के साथ आगे बढ़ता है, तो इससे दुनिया के अनेक देशों को प्रेरना भी मिलती है। भारत की हर सफलता आने वाले दिनों में, दुनिया के अलग-अलग भूभाग में, अलग-अलग देशों की सफलता के रूप में प्रेरना का कारण बनने वाली है। आज़े भारत तेजी से गरीबी दूर करता है, तो ये कई देशों को गरीबी से बाहर आने की प्रेरना भी देता है। भारत का विक्सित होने का संकल्प कई और देशों का संबल बनेगा। इसलिए भारत की जिम्मेदारी और बड़ी हो जाती है। और साथियों सफलता की पहली शर्त सफलता की पहली शर्त सफल होने का विश्वास ही होती है। ये नया संसद भावन इस विश्वास को नई बुलंदी देने वाला है। ये विक्सित भारत के निर्मान में हम सभी के लिए नई प्रेरना बनेगा। ये संसद भावन हर भारती के कर्तब या भाव को जागरित करेगा। मुझे भी स्वास है इस संसद में जो जन प्रतिनिती बैठेंगे वे नई प्रेरना के साथ लोग तंद्र को नई दिशा देने का प्रेयास करेंगे। हमें नेशन फस्की भावना से आगे बढ़ना होगा। हमें कर्तब्यपत को सर्वो परी रखना होगा। कर्तब्यम एव कर्तब्यम और कर्तब्यम न कर्तब्यम। हमें अपने व्यवार चे उदाहन प्रस्तुत करना होगा। यद यदा चरती स्रेष्ट है। तत देव इतरोजन है। हमें निरंतर खुद में सुधार करते रहना होगा। उद्धरेत आत्मना आत्मानानम। हमें अपने नए रास्ते खुद बनाने होगे। हमें खुद को खपाना होगा। तपाना होगा। हमें लोग कल्यार को ही अपना जीवन मंत्र बनाना होगा। लोग ही तम्मकरनियम। जब सौंसत के इस नए भवन में हम अपने दाईत्वों का इमानदारी से निर्वहन करेंगे। तो देश्वास्यों को भी नए प्रेणा मिलेगे। साथ्यों, दुनिया के सबसे बड़े लोक्तंत्र को यह नई संसत, एक नई उर्जा और नई मजबूती प्रदान करेंगे। झाल झाल